परमात्मा शिरी कृष्ण की वाणि गीता गुरू शिष्य समवाद है। अतह अर्जुन ने स्विकार किया कि शिष्यस्तेहं साधिमाम त्वाम प्रपन्नम। भगवन मैं आपका शिष्य हूँ, आपकी शरण हूँ, मुझे वोप देश दीजिए जिससे मैं परमश्रे को प्राप्थ हो जाओ। अतह उस परमगुरू के चरणों में गीता आरंभ करने से पूर्व ये इस्तुति गुरू वंदना प्रस्तुत की जा रही है। ओम श्री सत्गुरू देव भगवान की जाए। आमाराशरीरं आविकारी प्रस्तुति गुणा प्रस्तुति गुणा नुणा रगवान की जाए। प्रश्चुलं माभाभारी सूरत निजासोहं काली मलाखोहं जानमानमोहना चरथ भानी हमारा कुरवासिं सबसुखराशिं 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 निर्विकारी, आलुबाबा गंधीरा, माती के धीरा, आलकपतिया, आवतारी, योगिया ग्वैस्टा, ट्रीकालद्रस्टा, केवला पना, आनन्दकारी, चित्रपूता ही आयो, आद्वैता लखायो, आनुसुलिया, आसनमाई, श्री पर्माहंसस्वामी, आंधर्यामी, हे मननावी, संसारी, हंसनहितकारी, जगपगुधारी, गर्मात्रहारी, पुपकारी, सतर्पन के जलायो, बर्मामिदायो, रुपकार्यो, करतारी, यह शिश्या है तेरो, करतानी होरो, मोपनधेरो, प्राणधाली, जया सदा गूरु देवं, प्रामानंधं, आमर शरीरं, अमिकारी, सदत्दने प्राणध्त्यूने और्माध्त्यूने टार्दम्त्यून्त्यूने भावा भावारी ओम जय गुरु देवा जय गुरु देव जय गुरु देवा जय गुरु देवा जय गुरु देवा अम्रितंश बहनों तथा भाईयों जिन महापुरुष ने समस्त वेदों का संकलन किया वेदांत शास्त्र का प्रवर्तन किया महाभारत तथा भागवत जिनकी कृतियां हैं उन्होंने शास्त्रों के रूप में किसी ग्रंथ को मान्यता दी तो वो है भागवान श्री नोक्त गीता तरह तरह की पूजा पधतियां परस पर विरोधी संगठन धर्म के नाम पर प्रचलित हैं जबकि धर्म का लक्ष है एक परमात मा की शोध कल्याण स्वरूप वो परमात मा एक है उसे प्राप्ट करने की निश्चित क्रिया का पालन धर्म है जब पर्मात्मा एक है उसे प्राप्त करने की क्रिया एक है तो बहुत से पंथ क्यों इसके समाधान के लिए प्रस्तुत है यथार्थ गीता का भावंश ये गीता कैसिट धर्म के सरल स्वरूप और उसकी प्राप्ति हेतु निर्धारित क्रिया का क्रमबद तथा पूर्ण विवरण युगेश्वर श्री कृष्णूत गीता है विश्व के प्रत्येक महापुरुष ने जो कुछ भी साधन बताया है वो सब का सब तथा अनेक गोपनी स्थितियों क का स्पष्टी करन अकेले गीता में है इसलिए संपूर्ण मानवजाति के कल्यान का अतर की शास्त्र गीता है महाभारत में संकेत है कि जब कौर्वों और पांडवों की सेनाय आमने सामने खड़ी हो गई तो संपूर्ण निशांतर कौर्वों में प्रवेश कर गए और सभी देवता पांडवों में इस कथन से महर्शि व्यास ने स्पष्ट कर दिया कि गीता के सभी पात्र देवता या असुर है तथा प्रतीकात्मक है प्रत्येक मनुष्य के अंतह करण में दैवी और आसुरी दो प्रकृतियां अनादिकाल से हैं दैवी शक्तियों के सहयोग से ज काम क्रोध राग द्वेश इत्यादी आसुरी वृत्तियां बाधा के रूप में आक्रमण करती हैं उनका पार पाना ही वास्तविक युद्ध है अर्जुन श्रे के लिए विकल था उसकी द्रिष्टी में श्रे का उपाय था कुल धर्म पिंडोदक क्रिया वर्ण संकर से ब बचने के लिए युद्ध न करना इत्यादी मात्र इतनी सी शंका के समाधान हे तु भगवान को उसे 18 अध्याय गीता समझानी पड़ी अंत में पूछा कि क्या तेरा मोह नश्ट हुआ अर्जुन ने स्विकार किया कि भगवन मेरा मोह नश्ट हो गया और अब मैं वैसा ही करूंगा जैसा भगवान ने उपदेश दिया है वस्तुता ये केवल अर्जुन की शंका नहीं थी बलकि मानव मात्र की शंका है कि श्रे क्या है उसे कैसे प्राप्त करें इसलिए स्त्री पुरुष आबाल वृद्ध मानव मात्र के लिए गीता के 18 अध्याय का अनुशीलन एवं नियमित पाठ नितान तावश्यक है जिससे ब्रह्म विदी की स्मृती स्रिजित रहे तथा बच्चों में भी इन कल्यान कारी संसकारों का स्रिजन हो सके इस गीता ग्यान के बिना कोई भी मनुष्य उस इश्वर के पत पर नहीं चल सकता अक्षै सुख, शाश्वत शान्ती, लोक में सम्रिद्धी तथा मूल शंका समाधान हेतु इन कैसुटों का संकलन किया गया है इसके नियमित श्रवन से संपूर्ण परिवार तथा स्वजन समुदाय को सुसंस्कृत करें संसार में कहीं भी मनुष्य हो, उसके लिए गीता सदैव अम्रित वाहिनी है गीता आपका शास्त्र है गौरोव का विशय है कि पाँच हजार वर्ष से भी अधिक अंतराल के बाद श्री कृष्ण का यथार्थ गायन आपके सम्मुख है जन्म जन्मांतर की रूडियों से ग्रस्त मस्तिश्क को स्वच्छ कर चिंतन के प्रशस्त पत पर चलने के लिए इन कैसुटों का प्रसारण प्राता अवश्य करें ओम् श्री परमात मने नमह यथार्थ गीता श्री मद भगवत गीता अथ प्रथमों अध्यायः द्री द्राश्च को वाच्छ धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सव मामका पांडवास्चैव किमकुर्वत संजय धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र में ये कत्र युद्ध की इच्छावाले मेरे और पांडव के पुत्रों ने क्या किया अज्यान रूपी द्रितराश्च्र और संयम रूपी संजय अज्यान मन के अंतराल में रहता है अज्यान से आवरित मन द्रितराश्च्र जनमांध है किन्तु संयम रूपी संजय के माध्यम से ये देखता है सुनता है वो समझता है कि परमात्मा ही सत्य है फिर भी जब तक इस से उत्पन मोह रूपी दुर्योधन जीवित है इसकी दृष्टी सदैव कौरवों पर रहती है विकारों पर ही रहती है धर्म एक छेत्र है जब हिर्दय देश में दैवी संपत्ति का बाहुल्य होता है तो ये शरीर धर्म खेत्र बन जाता है और जब इसमें आशुरी संपत्ति का बाहुल्य होता है तो ये शरीर कुरुक खेत्र बन जाता है कुरू अर्थात करो ये शब्द आदेश आत्मक है भगवान श्री कृष्ण कहते हैं प्रकृति से उत्पन तीनों गुणों द्वारा परवश होकर मनुष्य कर्म करता है वो ख्षण मात्र भी कर्म किये बिना नहीं रह सकता गुण उससे करा लेते हैं तीनों गुण मनुष्य को देवता से कीट पर्यंत शरीरों में ही बांधते हैं जब तक प्रकृति और प्रकृति से उत्पन गुण जीवित हैं तब तक कुरु लगा रहेगा अतहा जन्म मृथ्यु वाला कशेत्र विकारों वाला कशेत्र कुरुक्षेत्र है और परमधर्म परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली पुन्यमई प्रवर्थियों का क्षेत्र धर्मख्यत्र है पुरा तत्व विद्पंजाब में काशी प्रयाग के मद्य तथा अनेका अनेक स्थलों पर कुरुक्षेत्र की शोद में लगे है किन्तु गीताकार ने स्वयम बताया है कि जिस ख्षेत्र में ये युद्ध हुआ वो कहा है इदम शरीरम कौन तेय ख्षेत्र मित्य भी धीयते अरजुन ये शरीर ही ख्षेत्र है और जो इसको जानता है इसका पार पालेता है वो ख्षेत्रग्य है आगे इन्होंने ख्षेत्र का विस्तार बताया जिसमें दस इंद्रियां मन, बुद्धी, अहंकार, पाचों विकार और तीनों गुणों का वर्नन है शरीर ही ख्षेत्र है एक अखाड़ा है इसमें लड़ने वाली प्रवृत्तियां दो है डैवी संपद और आसुरी संपद पांड़ की संतान और धृत्राष्ट की संतान सजातिये और विजातिये प्रवृत्तियां अनुभवी महापुरुष की शरण जाने पर इन दोनों प्रवृत्तियों में संगर्ष का सूत्रपात होता है ये खेत्र खेत्रग्य का संगर्ष है और यही वास्तविक युद्ध है विश्व युद्धों से इतिहास भरा पड़ा है किन्तु उनमें जीतने वालों को भी शाश्वत विजय नहीं मिलती ये तो आपसी बदले है प्रकृति का सर्वता शमन करके प्रकृति से परे की सत्ता का दिखदर्शन करना और उसमें प्रवेश पाना ही वास्तविक विजय है यही एक ऐसी विजय है जिसके पीछे हार नहीं है यही मुक्ति है जिसके पीछे जन्म मृत्यु का बंधन नहीं है इस प्रकार अज्ञान से आच्छादित प्रत्येक मन सैयम के द्वारा जानता है कि खेत्र खेत्रग के युद्ध में क्या हुआ अब जैसा जिसके सैयम का उत्थान है वैसे वैसे उसे द्रिष्ट आती जाएगी संजय उवाच द्रिष्टवातु पांडवा नीकम व्यूढम दुर्योधन स्तदा आचार्यम उपसंगम्य राजा वचनम अब्रवीद उस समय राजा दुर्योधन ने व्यू रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर द्रोणाचारी के पास जाकर ये वचन कहा दुएद के आचरण ही द्रोणाचारी है जब जानकारी हो जाती है कि हम परमात्मा से अलग हो गये हैं वहां उसकी प्राप्ति के लिए तडप पैदा हो जाती है तभी हम गुरु की तलाश में निकलते हैं दोनों प्रवृत्यों के बीच यही प्रात्मिक गुरु है यद्यपी बाद के सद्गुरु योगेश्वर श्री कृष्ण होंगे जो योग की स्थिति वाले होंगे राजा दुर्योधन आचारिय के पास जाता है मोह रूपी दुर्योधन मोह संपूर्ण व्याधियों का मूल है राजा है दुर्योधन दुरु अर्थाद दूशित योधन अर्थाद वह धन आत्मिक संपत्ति ही स्थिर संपत्ति है उसमें जो दोश उत्पन करता है वो है मोह ये प्रकृति की ओर खीशता है और वास्त्विक जानकारी के लिए प्रेडा भी प्रदान करता है मोह है तभी तक पूछने का प्रशन भी है अन्यथा सभी पूर्ण ही है अतह व्यूह रचना युप्त पांडवूं की सेना को देखकर अर्थात पुन्य से प्रवाहित सजातिये वृत्तियों को संगठित देखकर मोहरूपी दुर्योधन ने गुरु द्रून के पास जाकर यह कहा पश्चयताम पांडवू पुत्राणा आचार्य महतीम चमू व्यूढाम दुरुपद पुत्रेण तवशिषेण धीमता हे आचारिये आपके बुद्धिमान शिष्य दुरुपद पुत्र द्रिष्ट द्युम्न द्वारा व्यूहाकार खड़ी की हुई पांडवू पुत्रों के इस भारी सेना को देखी शाश्वत अचल पद में आस्था रखने वाला द्रिण मन ही द्रिष्ट द्युम्न है यही पुन्यमई प्रवृत्यों का नायक है साधन कठिन न मन करटेगा साधन कठिन नहीं मन की द्रिणता कठिन होनी चाहिए अब देखें सेना का विस्तार पत्रशूरा महेश्वासा भीमार जुनसमा युधी युईधानो विराटश्च दुरुपदश्च महारतः इस सेना में महेश्वासा महान ईश में वास्दिलाने वाले भाव रूपी भीम अनुराग रूपी अर्जुन के समान बहुत से शूरवी जैसे सात्वित्तारूपी सात्य के विराटः सर्वत्र ईश्वरी प्रवाह की धारणा महारती राजा दुपद अर्थात अचल स्थिति तथा ध्रिष्ट केतुष्चे कितानः काशि राजश्च वीर्यवान पुरुजित कुन्ति भोजश्च शैब्यश्च नरपुंगवह ध्रिष्ट केतुष्च द्रिड करतव्य चेकितानः जहां भी जाए वहां से चित्त को खीच कर इश्च में स्थिर करना काशि राजश्च काया रूपी काशि में ही वो सामराज्च है पुरुजित स्थूल सूक्ष्म और कारण शरीरों पर विजय दिलाने वाला पुरुजित कुन्ति भोज़ह करतव्य से भव पर विजय नरों में श्रेष्ठ शैव्य अर्थात सत्यव्यवहार युधा मन्युष्च विक्रान्तह उत्त मौजाश्च वीर्यवान सवभद्रो द्रवपदे आश्च सर्व एव महारताह और पराक्रमी युधा मन्यु युध के अनुरूप मन की धारणा उत्त मौजाह शुभ की मस्ती सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु जब शुभ आधार आजाता है तो मन भय से रहित हो जाता है ऐसा शुभ आधार से उत्त पन अभय मन ध्यान रूपी द्रवपदी के पाँचों पुत्र वातसल्य, लावन्य, सौम्यता, स्थिर्ता, सहरदैता सब के सब महारती हैं साधन पत पर संपूर्ण योग्यता के साथ चलने की ख्षमताएं हैं इस प्रकार दुर्योधन ने पांडव पक्ष के 15-20 नाम गिनाएं जो दैवी संपद के महत्व पूर्ण अंग हैं विजाती ये प्रवर्ति का राजा होते हुए भी मोह ही सजाती ये प्रवर्तियों को समझने के लिए बात ये करता है दुर्योधन अपना पक्ष संक्षेप में कहता है यदि कोई बाहय युद्ध होता तो अपनी फौज बढ़ा चढ़ा कर गिनाता विकार कम गिनाएं गए क्योंकि उन पर विजय पाना है वे नाशवान है केवल पांच साथ विकार बताए गए जिनके अंतराल में संपोर्ण बहरमुखी प्रवरत्ति विद्यमान है जैसे अस्माकम्तु विशिष्टाये तान्नि बोधत द्विजोत्तम नायकाममसैन्यस्य संग्यार्थम्तान ब्रवीमिते द्विजोत्तम हमारे पक्ष में जो जो प्रधान हैं उन्हें भी आप समझ लें आपको जानने के लिए मेरी सेना के जो नायक हैं उनको कहता हूं बाहे युद्ध में सेनापति के लिए द्विजोत्तम संबोधन असामयिक है वस्तुतह गीता अंतह करण की दो प्रवित्तियों का संगर्ष है जिसमें द्वैत का आचरण ही द्रोन हैं जब तक हम लेश मात्र भी आराध्य से अलग हैं तब तक प्रकृति विद्धिमान है द्वैत बना है इस द्विपर जय पाने की प्रेर्णा प्रथम गुरू द्रोनाचारी से मिलती है अधूरी शिक्षा ही पूर्ण जानकारी के लिए प्रेर्णा प्रदान करती है वो पूजा स्थली नहीं वहां शार्य सूचक संबोधन होना चाहिए विजाति ये प्रवरत्ति के नायक कौन-कौन है भवान भीश मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिन जयह अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमद अत्तिस्त थैवच्च एक तो स्वयम आप द्वयत के आचरण रूपी द्रोणाचारिय हैं ब्रह्म रूपी पितामा भीश्म है ब्रह्म इन विकारों का उद्गम है अंत तक जीवित रहता है इसलिए पितामा है समूची सेना मर गई ये जीवित था शर्शयय पर अचेत था फिर भी जीवित था ये है ब्रह्म रूपी भीश्म ब्रह्म अंत तक रहता है इसी प्रकार विजातिय कर्म रूपी कर्ण तथा संग्राम विजई क्रिपाचारिय हैं साधना वस्था में साधक द्वारा क्रिपा का आचरण ही क्रिपाचारिय है भगवान क्रिपाधाम है और प्राप्ति के पश्चात संत का भी वही स्वरूप है किन्तु साधन काल में जब तक हम अलग है परमात्मा अलग है विजातिय प्रवर्ति जीवित है मोह मैं घिराव है ऐसी परिस्थिति में साधक यदि क्रिपा का आचरण करता है तो वो नश्ठ हो जाता है सीता ने दया की तो कुछ काल लंका में प्रायश्चिट करना पड़ा विश्वा मित्र दयार्द हुए पतित होना पड़ा योग सूत्रकार महर्शी पतंजली भी यही कहते हैं ते समाधा वुपसरगा, व्युत्थाने सिध्धया व्युत्थान काल में सिध्धिया प्रकट होती हैं, वे वास्तव में सिध्धिया हैं, किन्तु कैवल्य प्राप्ति के लिए उतनी ही बड़ी विग्ण हैं, जितने काम, क्रोध, लोभ, मोह, इत्यादी, गोस्वामि तुलसी दास का भी यही निरने है माया अनेक विग्न करती है रिद्धियां प्रदान करती है यहां तक कि सिद्ध बना देती है ऐसी अवस्था वाला साधक बगल से निकल भर जाए मरनासन रोगी भीजी उठेगा वो भले ठीक हो जाए किन्तु साधक उसे अपनी देन मान बैठे तो नश्ठ हो जाएगा एक रोगी के स्थान पर हजारों रोगी घेर लेंगे भजन चिंतन का क्रम अवरुद्ध हो जाएगा और उधर बहकते बहकते प्रकृति का बाहुल्य हो जाएगा यदि लक्षे दूर है और साधक क्रिपा करता है तो क्रिपा का अकेला आचरण ही समितिंजय समूची सेना को जीत लेगा इसलिए साधक को पूर्ती परियंत इससे सतर्क रहना चाहिए दया बिनुसंत कसाई दया करी तो आफत आई लेकिन अधूरी अवस्था में ये विजातिय प्रवरत्ति का दुर्धर्श योद्धा है इसी प्रकार आसक्ति रूपी अश्वत्थामा विकल्प रूपी विकर्ण और ब्रहम मई श्वास ही भूरी श्रवा है ये सभी बहर मुखी प्रवाह के नायक है अन्येच बहवः शूराह मदर्थे त्यक्त जीविताह नाना शस्त्र प्रहरणाह सर्वे युद्ध विशारदाह और भी बहुत से शूरवीर अनेक शस्त्रों से युक्त मेरे लिए जीवन की आशा को त्याग कर युद्ध में डटे हैं सभी मेरे लिए प्राण त्यागने वाले हैं किन्तु उनकी कोई ठोस गणना नहीं है अब कौन सी सेना किन भावों द्वारा सुरक्षित है इस पर कहते हैं अपर्याप्तम तदस्माकं बलं भीश्माभी रक्षितं पर्याप्तम त्विदमे ते शाम बलं भीमाभी रक्षितं भीश्म द्वारा रक्षित हमारी सेना सब प्रकार से आजे है और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है परियाप्त और अपरियाप्त जैसे श्लिष्ट शब्द का प्रयोग दुर्योधन की आशंका को व्यक्त करता है अतह देखना है कि भीश्म कौन सी सत्ता है जिस पर कौरव निर्भर करते हैं तथा भीम कौन सी सत्ता है जिस पर दैवी संपद संपूर्ण पांडव निर्भर है दुर्योधन अपनी व्यवस्था देता है कि अयनेशुच सर्वेशु यथा भागम वस्थिताह भीश्म मेवा भी रक्षन तू भवन्त सर्वेव ही इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगा स्थित रहते हुए आप लोग सब के सब भीश्म की ही सब और से रक्षा करें यदि भीश्म हैं तो हम अजे हैं इसलिए आप पांडवों से न लड़कर चेवल भीश्म की ही रक्षा करें कैसा योद्धा है भीश्म जो स्वयम अपनी रक्षे कौर्वों को उसकी रक्षा व्यवस्ता करनी पड़ रही है ये कोई बाय योद्धा नहीं ब्रह्म ही भीश्म है जब तक भ्रहम जीवित है तब तक विजाति प्रवरतियां कौरव अजे हैं अजे का ये अर्थ नहीं कि जिसे जीता ही न जा सके बलकि अजे का अर्थ दुरजय है जिसे कठिनाई से जीता जा सकता हो महा अजय संसार रिपु जीत सकैसो बीर यदि भ्रम समाप्त होजाए تو अविद्या अस्तित्वहीन होजाए मोह इत्यादी जो आन्शिक रूप से बचे भी हैं शीक्री ही समाप्त होजाएंगे भीष्म की इच्छा मृत्यू थी इच्छा ही भ्रम है इच्छा का अन्त और भ्रम का मिटना एक ही बात है इसी को संद कबीर ने सरलता से कहा इच्छा काया इच्छा माया इच्छा जग उपजाया कह कबीर जे इच्छा विवर्जित ताका पार न पाया जहां भ्रम नहीं होता वो अपार और अव्यक्त है इस शरीर के जन्म का कारण इच्छा है इच्छा ही माया है और इच्छा ही जगत की उत्पत्ति का कारण है सो कामयत तदैक्षत बहुस्याम प्रजाये ये इति कबीर कहते हैं जो इच्छाओं से सर्वता रहित हैं तिनका पार ना पाया वे अपार, अनंत, असीम तत्व में प्रवेश पा जाते हैं योकामो निशकाम, आप्तकाम आत्मकामो नतस्यप्राणा उत्क्रामंति ब्रह्म वसन ब्रह्मा प्येदि जो कामनाओं से रहित आत्मा में स्थिर आत्म स्वरूप है उसका कभी पतन नहीं होता वो ब्रह्म के साथ एक हो जाता है आरंभ में इच्छाएं अनंत होती है और अंततो गत्वा परमात्म प्राप्त की इच्छा शेश रहती है जब ये इच्छा भी पूरी हो जाती है तब इच्छा भी मिट जाती है यदि उससे भी बड़ी कोई वस्त होती तो आप उसकी इच्छा अवश्य करते जब उससे आगे कोई वस्त है ही नहीं तो इच्छा किसकी होगी जब प्राप्त होने योगी कोई वस्तु अप्राप्त न रह जाए तो इच्छा भी समूल नश्ट हो जाती है और इच्छा के मिटते ही ब्रहम का सर्वता अंत हो जाता है यही भीश्म की इच्छा मृत्यु है भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है भाव रूपी भीम भावे विद्यते देवह भाव में वो क्षमता है कि अविदित परमात्मा भी विदित हो जाता है भाव वस्य भगवान सुख निधान करुना आयन श्री कृष्ण ने इसे श्रद्धा कहकर संबोधित किया है भाव में वो क्षमता है कि भगवान को भी वश्म कर लेता है भाव से ही संपूर्ण पुन्यमई प्रवरत्ति का विकास है ये पुन्य का संग्रक्षक है है तो इतना बलवान कि परम देव परमात्मा को संभव बनाता है किन्तु साथ ही इतना कोमल भी है कि आज भाव है तो कल अभाव में बदलते देर नहीं लगती इश्ट में लेश मात्र भी तुरुटी प्रतीत होने पर भाव डगमगा जाता है पुन्यमई प्रवृत्ति विचलित होटती है इश्ट से संबंध तूट जाता है इसलिए भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है महर्शी पतंजली का भी यही निरणय है स तु दीर्ग काल नैरंतर ये सतकारा सेवितो द्रिल भूमे है दीर्ग काल तक निरंतर शद्धा भक्ति पूरुवक किया हुआ साधन ही द्रिल हो पाता है इस प्रकार अपने बला बल का निर्णय लेकर शंक ध्वनी हुई शंक ध्वनी पात्रों के पराक्रम की घोशना है कि जीतने पर कौन सा पात्रा आपको क्या देगा कौरवों में व्रिद प्रतापवान पितामा भीश्म ने उस दुर्योधन के हृदय में हर्श उत्पन करते हुए उच्च स्वर से सिंग नाद के समान भयप्रद शंक बजाया सिंग प्रकृति से भयावा पहलू का प्रतीक है घोर जंगल के नीरव एकांत में शेर की दाड़ कान में पढ़ जाए तो रौंटे खड़े हो जाएंगे रदय कापने लगेगा यद्यपी शेर आपसे मीलों दूर है भय प्रकृति में होता है परमात्मा में नहीं वो तो अभय सकता है ब्रह्म रूपी भीश्म यदि विजई होता है तो प्रकृति के जिस भयारण्य में आप हैं उससे भी अधिक भय के आवरण में बांध देगा भय की एक परत और बढ़ जाएगी भय का आवरण घना हो उठेगा ये ब्रह्म इसके अत्रिक्त और कुछ नहीं दे सकेगा अतह प्रकृति से निवृति ही गंतव्य का मार्ग है संसार में प्रवृति तो भवा टवी है घोर अंधकार की छाया है इसके आगे कौर्वों की कोई घोशना नहीं है कौर्वों की ओर से कई बाजे एक साथ बजे किन्तु कुल मिलाकर वे भी भय ही प्रदान कर आते हैं इससे अधिक कुछ नहीं प्रत्येक विकार कुछ न कुछ भय तो देता ही है इसलिए उन्होंने भी घोशना की ततः शंखाश्च भेर्यश्च पणवानक गो मुखाह सहसैवाभ्य हन्यंत सशब्दस्तु मुलो भवत तदनंतर अनेक शंख नगारे ढोल और नर्सिंग हादि बाजे एक साथ ही बजे उनका शब्द भी बड़ा भयंकर हुआ भय का संचार करने के अत्रिक्त कौर्वों की कोई घोशना नहीं है बहिर मुखी विजाती प्रवृत्ती सफल होने पर मोह मैं बंधन और घना कर देती है अब पुन्यमई प्रवृत्तियों की ओर से घोशना आये हुई जिन में पहली घोशना योगेश्वर श्री कृष्ण की है इसके उपरांत श्वेत घोड़ों से युक्त जिन में लेश्मात्र कालिमा दोश नहीं है श्वेत सात्विक निर्मलता का प्रतीक है महति स्यंदने महान रत पर बैठे हुए योगेश्वर श्री कृष्ण और अर्जुन ने भी अलौकिक शंक बजाए अलौकिक का अर्थ है लोकों से परे मित्य लोग देव लोग ब्रह्म लोग जहां तक जन्म मरन का भए है उन समस्त लोकों से परे पारलौकिक पारमार्थिक स्थिति प्रदान करने की घोश्ण योगेश्वर श्री कृष्ण की है सोने चान्दी काठ का रथ नहीं रथ अलावकिक, शंक अलावकिक अतह घोषणा भी अलावकिक ही है लोकों से परे एक मात्र ब्रह्म है सीधा उससे संपर्क स्थापित कराने की घोषणा है पांच जन्यम रिशी केशो देवदत्तम धनन जयः पौंड्रम दध्मव महाशंखम भीम कर्मा व्रिको दरह रिशी केशा जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है उन कृष्ण ने पांच जन्यशंख बजाया पांचों ग्यानेंद्रियों को पंच तनमात्राओं शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध के रसों से समेट कर अपने जन, भक्त की श्रेणी में ढालने की खोषणा की विक्राल रूप से बहती हुई इंद्रियों को समेट कर उन्हें अपने सेवक की श्रेणी में खड़ा कर देना हृदय से प्रेरक सदगुरु की देन है श्री कृष्ण एक योगेश्वर सदगुरु थे शिश्यस्तेहम भगवन मैं आपका शिश्य हूँ बाय विशय वस्तूं को छोड़ कर ध्यान में इश्ट के अतरिक्त दूसरा न देखें दूसरा न सुने न दूसरे का स्पर्ष करें ये सदगुरु के अनुभव संचार पर निर्भर करता है देव दत्तम धनंजयह दैवी संपत्ति को अधीन करने वाला अनुराग ही अरजुन है इश्ट के अनुरूप लगाव जिसमें विरह वैराग्य अश्रुपात हो गदगद गिरा नयन बह नीरा रोमांच हो इश्ट के अतरिक्त अन्य विशय वस्तु का लेश मात्र टकराव न होने पाए उसी को अनुराग कहते है यदि ये सफल होता है तो परमदेव परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली दैवी संपत्त पर आधिपत्त के प्राप्त कर लेता है इसी का दूसरा नाम धनन्जय भी है एक धन तो बहरी संपत्ति है जिससे शरीर निर्वा की व्यवस्ता होती है आत्मा से इसका कोई संबंद नहीं है इससे परे स्थिर आत्मिक संपत्ती ही निज संपत्ती है व्रिहदारण्य कोप निशद में याग्य वल्क्य ने मैत्रेई को यही समझाया कि धन से संपन्पृत्वी के स्वामित्व से भी अम्रितत्व की प्राप्ति नहीं हो सकती उसका उपाय आत्मिक संपत्ति है भयानक कर्म वाले भीन सेन ने पौंडर अर्थात प्रीति नामक महाशंक पजाया भाव का उदगम और निवास थान हिर्दय है इसलिए इसका नाम व्रिकोदर है आपका भाव लगाव बच्चे में होता है किन्तु वस्तुता वो लगाव आपके हिर्दय में है जो बच्चे में जाकर मूर्थ होता है ये भाव अथा और महान बलशाली है उसने प्रीति नामक महाशंक बजाया भाव में ही वो प्रीति नीत है इसलिए भीम ने पौंडर प्रीति नामक महाशंक बजाया भाव महान बल्वान है किन्तु प्रीति संचार के माध्यम से हरी व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम ते प्रकट हो ही मैं जाना अनन्त विजयम राजा कुंती पुत्रो युधिष्ठिरह नकुलह सह देवश्च सुगोश मनि पुश्पकव कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अनन्त विजय नामक शंक बजाया कर्तव्य रूपी कुंती और धर्म रूपी युधिष्ठिर धर्म पर स्थिरता रहेगी तो अनन्त विजयम अनन्त परमात्मा में स्थित दिलाएगा युद्धे इस्थिरह सह युदिष्ठिरह प्रकृति पुरुष खेत्र खेत्रग्य के संगहर्ष में स्थिर रहता है महान दुख से भी विजलित नहीं होता तो एक दिन जो अनंत है जिसका अंत नहीं है वो है परम तत्व परमात्मा उस पर विजय दिला देता है जियो जियो नियम उन्नत होगा अशुब का शमन होता जाएगा शुब घोशित होता जाएगा सत्संग रूपी सहदेव ने मड़ी पुषपक शंख बजाया मनीशियों ने प्रत्येक श्वास को बहमूल्य मड़ी की संग्या दी है हीरा जैसी स्वासा बातों में बीती जाये एक सत्संग तो वो है जो आप सत्पुरशों की वाणी से सुनते हैं किन्तु यथार्त सत्संग आंतरिक है श्री कृष्ण के अनुसार आत्मा ही सत्य है सनातन है चित सब और से सिमट कर आत्मा की संगत करने लगे यही वास्तविक सत्संग है ये सत्संग चिंतन, ध्यान और समाधी के अभ्यास से संपन होता है जियों जियों सत्य के सानिध्य में सुरत टिकती जाएगी त्यों त्यों एक एक श्वास पर नियंत्रन मिलता जाएगा मन सहित इंद्रियों का निरोध होता जाएगा जिस दिन सर्वता निरोध होगा वस्तु प्राप्त हो जाएगी वाद्य यंत्रों की तरहा चित्त का आत्मा के स्वर में स्वर मिलाकर संगत करना ही सत्संग है बाह ये मणी कठोर है किन्तु श्वास मणी पुष्प से भी कोमल है पुष्प तो विक्सित होने या तूटने पर कुमलाता है किन्तु आप अगले श्वास तक जीवित रहने की गारंटी नहीं दे सकते किन्तु सत्संग सफल होने पर प्रत्येक श्वास पर नियंत्रन दिलाकर परमलक्ष की प्राप्ति करा देता है इसके आगे पांडवों की कोई घोशना नहीं है किन्तु प्रत्येक साधन कुछ न कुछ निर्मलता के पथ में दूरी तै करता है आगे कहते हैं काश्यष्च परमेश्वास शिखंडीच महारथ ध्रिष्ट द्युम्नो विराटश्च साथ्यकिष्चा पराजित अगे काया रूपी काशी पुरुष्च जब सब और से मन सहित इंद्रियों को समेट कर काया में ही केंद्रित करता है तो परमेश्वास परमईश में वास का धिकारी हो जाता है परमईश में वास दिलाने में सक्षम काया ही काशी है काया में ही परमईश का निवास है परमेश्वास का अर्थ श्रेष्ट धनुश्वाला नहीं बलकि परम धन इश धन वास है शिखा सूत्र का त्याग है शिखंडी है आजकल लोग सिर के बाल कटा लेते हैं और सूत्र के नाम पर गले की जनेव हटा लेते हैं अगनी जलाना छोड़ देते हैं हो गया सन्यास उनका नहीं वस्तुतह शिखा लक्ष का प्रतीक है जिसे आपको पाना है और सूत्र है संसकारों का जब तक आगे परमात्मा को पाना शेष है पीछे संसकारों का सूत्रपात लगा हुआ है तब तक त्याग कैसा? सन्यास कैसा? अभी तो चलने वाले पथिक हैं जब प्राप्तव्य प्राप्त हो जाए पीछे लगे हुए संसकारों की डोर कट जाए ऐसी अवस्था में ब्रह्म सर्वता शान्त हो जाता है इसलिए शिखंडी ही ब्रह्म रूपी भीश्म का विनाश करता है शिखंडी चिंतन पत की विशिष्ठ योग्यता है महारथी है ध्रिष्ट द्युम्न द्रिण और अचल मन तथा विराटा सर्वत्र विराट ईश्वर का प्रसार देखने की क्षमता इत्यादी दैवी संपद के प्रमुख गुण है सात्विक्ता ही सात्य की है सत्य के चिंतन की प्रवित्ती अर्थात सात्विक्ता यदि बनी है तो कभी गिरावट नहीं आने पाएगी इस संघर्ष में पराजित नहीं होने देगी अचल पद दायक दुपद और ध्यान रूपी द्रवपदी के पाँचों पुत्र सहरदैता, वातसल्य, लावन्य, सौम्यता इत्यादी साधन में महान सहायक महारती हैं तथा बड़ी भुजा वाला अभिमन्यू इन सबने प्रिथक प्रिथक शंक पजाए भुजा कारिक शेत्र का प्रतीक है, जब मन भहे से रहित हो जाता है तो उसकी पहुँच दूर तक हो जाती है हे राजन, इन सबने अलग-अलग शंक बजाए, कुछ न कुछ दूरी सभी तय कराते हैं इनका पालन आवश्यक है, इसलिए इनके नाम गिनाए, इसके अत्रिक्त कुछ दूरी ऐसी भी है, जो मन बुद्धी से परे है भगवान स्वयम ही अंतह करण में विराज कर तय कराते हैं इधर दृष्टी बनकर आत्मा से खड़े हो जाते हैं, और सामने स्वयम खड़ा होकर अपना परिचय करा लेते हैं उस घोर शब्द ने आकाश और प्रिथवी को भी शब्दाय मान करते हुए ध्रितराष्ट्र पुत्रों के हृदय विदीरन कर दिये सेना तो पांडवों की ओर भी थी, किन्तु हृदय विदीरन हुए ध्रितराष्ट्र पुत्रों के वस्तुतह पांच जन्य दैवी शक्ति पर आधिपत्य, अनंत पर विजय, अशुब का शमन और शुब की घोशना धारावाही होने लगे तो कुरुक्षेत्र, आसुरी संपद, बहरमुखी प्रवृत्यों का हरदय विदीर्ण हो जाएगा उनका बल शनह शनह खीन होने लगता है, सर्वथा सफलता मिलने पर मोह मई प्रवृत्या सर्वथा शान्त हो जाती है अथव्यवस्थितां द्रिष्ट्वा, धार्तराष्ट्रांक पिध्वजाह, प्रवृत्ये शस्त्रसंपाते, धनुरुद्यम्यपांडवह, रिशीकेशं तदावाक्यम, इदमाह महीपते, सेनयोर उभयोर मद्ये, रथम स्थापय मेचुता संयम रूपी संजय ने अज्ञान से आवरित मन को समझाया कि हे राजन, उसके उपरांद कपी द्वजाह, वैराग्ये रूपी हनुमान, वैराग्ये ही द्वज है जिसका, द्वज राष्ट्र का प्रतीक माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं, द्वजा चंचल थी, इसलिए कपी द्वज कहा गया, किन्तु नहीं, यहां कपी साधारण बंदर नहीं, स्वयम हनुमान थे, जिन्होंने मान अपमान का हनन किया था, सममान निरादर आदर ही, प्रकृति की देखी सुनी वस्तुओं से, विशियों से राग का त्याग ही वैराग्य है, अतर वैराग्य ही जिसकी द्वजा है, उस अर्जुन ने व्यवस्थित रूप से धृतराष्ट पुत्रों को खड़े देख कर, शस्त्र चलने की तैयारी के समय, धनुष उठा कर, रिशी के शम, जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है, उन योगेश्वर श्री कृष्ण से ये वचन कहा, हे अच्यूत, जो कभी च्यूत नहीं होता, मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच खड़ा करिये, यहां सार्थी को दिया गया आदेश नहीं, इश्ट सद्गुरु से की कई प्रार्थ ना है, किसलिए खड़ा करें। जब तक मैं इन स्थित हुए युद्ध की कामना वालों को अच्छी प्रकार देख न लूँ, कि इस युद्ध के उद्योग में मुझे किन-किन के साथ युद्ध करना योग्य है, इस युद्ध व्यापार में मुझे किन-किन के साथ युद्ध करना है। योद्ष्यमानान वेक्षेहं ये एतेत्रसमागताहं धार्तराश्ट्रस्य दुर्बुध्धेर युद्धे प्रियचिकीर्षवः दुर्बुध्धी दुर्योधन का युद्ध में कल्यान चाहने वाले जो जो ये राजा लोग इस सेना में आये हैं उन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा इसलिए खड़ा करे मोह रूपी दुर्योधन मोह मई प्रवित्यूं का कल्यान चाहने वाले जो जो राजा इस युद्ध में आये हैं उनको मैं देख लू संजय उवाच एव मुक्तो रिशी केशो गुडा केशेन भारत सेन योर उभयोर मध्ये स्थाप इत्वारतो तमं भीश्म द्रोण प्रमुखतह सर्वेशाम चमही ख्षिताँ वाच पार्थ पश्यताँ समवेताँ कुरू निती संजय बोला निद्रा जई अर्जुन द्वारा इस प्रकार कहे जाने पर हृदय के ज्याता श्री कृष्ण ने दोनों सेनाओं के बीच भीश्म, द्रोण और महीक शिताम शरीर रूपी प्रित्वी पर अधिकार जमाय हुए संपूर्ण राजाओं के बीच उत्तम रत को खड़ा करके कहा कि पार्थ इन इकठे हुए कौर्वों को देख यहां उत्तम रत सोने चांदी का रत नहीं है संसार में उत्तम की परिभाषा नश्वर शरीर के प्रती अनकूलता प्रतिकूलता से की जाती है यह परिभाषा अपूर्ण है जो हमारे आत्मा हमारे स्वरूप का सदैव साथ दे वही उत्तम है जिसके पीछे अनुत्तम मलिन्ता नहो तत्रा पश्यत स्थितान पार्थः पित्री नथपिता महा आचार्यान मातुलान भ्रात्रिन पुत्रान पवत्रान सकीन स्तथा श्वशुरान सुरिदश्चैव सेनयो रुभयो रपी इसके उपरांत अचूक लक्षवाले पार्थिव शरीर को रथ बनाने वाले पार्थ ने उन दोनों सेनाओं में स्थित पिता के भाईयों को, पितामहों को, आचारियों को, मामाओं को, भाईयों को, पुत्रों को, पौत्रों को, मित्रों को, श्वसुरों को और सुहृदों को देखा दोनों सेनाओं में अर्जुन को केवल अपना परिवार, मामा का परिवार, ससुराल का परिवार, सुहिर्द और गुरुजन दिखाई पड़े प्रचलित गणना के अनसार अठाहरा अक्षोहिनी धाई पौने तीन अरब के लगभग होता है जो आज के विश्व की जन संख्या के समकक्ष है इतने मात्र के लिए यदा कदा विश्व स्तर पर आवास खाद्य समस्या बन जाती है इतना बड़ा जन समूह अर्जुन के तीन चार रिष्टेदारों का परिवार मात्र था क्या इतना बड़ा भी किसी का परिवार होता है कदा भी नहीं ये हिरदय देश का चित्रन है तान समीक्ष्य सकाउंते यह सर्वान बंधू नवस्थितान कृपया परया विष्टो विशीदन निदम अब्रवीत इस प्रकार खड़े हुए उन सम्पूर्ण बंधूं को देख कर अत्यंत करुणा से आवरित वो कुंती पुत्र अर्जुन शोक करता हुआ बोला अर्जुन उवाज द्रिष्ट्वेमं स्वजनं क्रिष्ण युयुच्छुं समुपस्थितं सीधन्तिमम गात्राणी मुखन्च परिशुष्षते वेपथुष्च शरीरे में रोमहर्षष्च जायते हे क्रिष्ण इस युद्ध की इच्छा वाले खड़े हुए स्वजन समुदाय को देखकर मेरे अंग शिथिल हुए जाते हैं मुख सूखा जाता है और मेरे शरीर में कम्ब तथा रोमान छो रहा है इतना ही नहीं गांडीवं स्रवसते हस्ता त्वक्चईव परिदैयते नचशक्नौम्यवस्थातुन भ्रमतीवचमे मनः हाथ से गांडीव गिरता है त्वचा भी जल रही है अर्जुन को जवर्सा हो आया संतप्थ हो उठा कि ये कैसा युद्ध है जिसमें स्वजन ही खड़े है अर्जुन को ब्राम हो गया वो कहता है अब मैं खड़ा रह पाने में भी अपने को असमर्थ पा रहा हूँ अब आगे देखनी की सामर्थ नहीं है निमित्तानिच पश्चामी विपरीतानी केशव नच श्रेयोनु पश्चामी अत्वा स्वजन माहवे हे केशव इस युद्ध का लक्षण भी विपरीत ही देखता हूँ युद्ध में अपने कुल को मार कर परम कल्याण भी नहीं देखता हूँ कुल को मारने से कल्याण कैसे होगा नकांशे विजयं क्रिष्ण नच राज्यं सुखानी चा किन्नु राज्ये न गोविन्द किम्भो गैर जीविते नवा संपूरन परिवार युद्ध के मुहाने पर है इन्हें युद्ध में मार कर विजये विजये से मिलने वाला राज्ये और राज्ये से मिलने वाला सुख अर्जुन को नहीं चाहिए वो कहता है हे शिरी कृष्ण मैं विजये नहीं चाहता राज्य तथा सुख भी नहीं चाहता हे गोविंद हमें राजी या भोग अथ्वा जीवन से भी क्या प्रयोजन है क्यूं ये शामर्थे कांख्षितन्नों राज्यम भोगा सुखानी चाथ हमें जिनके लिए राज्य भोग और सुखादिक इच्छित हैं वे ही परिवार जीवन की आशा त्याक कर युद्ध के मैदान में खड़े हमें राज्य इच्छित था तो परिवार को लेकर भोग सुख और धन की पिपासा थी तो स्वजन और परिवार के साथ उन्हें भोगने की थी किन्तो जब सब के सब प्राणों की आशा त्याक कर खड़े हैं तो मुझे सुख राज्य भोग नहीं चाहिए ये सब इनहीं के लिए प्रियत हैं इनसे अलग होने पर हमें इनकी आवशक्ता नहीं है जब तक परिवार रहेगा तब तक ये वासनाएं भी रहती है जोपड़ी में रहने वाला भी अपने परिवार मित्र और स्वजन को मार कर विश्व का सामराज्य स्वीकार नहीं करेगा अर्जुन यही कहता है कि हमें भोग प्रिय थे विजय प्रिय थी किन्तु जिन के लिए थी जब वे ही नहीं रहेंगे तो भोगुं से क्या प्रयोजन इस युद्ध में मारना किसे है आचार्या पितर पुत्राह तथै वच पिता महाह मातुला श्वशुरा पुत्राह शाला संबन्धिनस तथा इस युद्ध में ताउ, चाचे, लड़के और इसी प्रकार दादा, मामा, श्वशुर, पोते, साले तथा समस्त संबन्धी ही है एतान नहन्तु मिच्छामी, ग्नतो पिमधु सुदन अपित्रै लोक्य राज्यस्य, एतो किन्नु मही कृते ए मधु सुदन, मुझे मारने पर भी, अत्वा तीन लोक के राज्य के लिए भी, मैं इन सब को मारना नहीं चाहता फिर पृत्वी के लिए कहना ही क्या अठाहरे अक्षवणी सेना में अर्जुन को अपना परिवार ही दिखाई पड़ा इतने अधिक स्वजन वास्तों में क्या है? वस्तुत है, अनुराग ही अर्जुन है भजन के आरंभ में प्रत्येक अनुरागी के समक्ष यही समस्या रही है सभी चाहते हैं के हम भजन करे, उस परमसत्य को पाले किन्तु किसी अनुभवी सद्गुरु के संग्रक्षन में कोई अनुरागी जब ख्षेत्र, ख्षेत्रग्य के संगर्ष को समझता है के हमें किन से लड़ना है, तो वो हताश हो जाता है वो चाहता है कि हमारे पिता का परिवार, ससुराल का परिवार, मामा का परिवार, सुहरद, मित्र और गुर्जन साथ रहे सभी सुखी रहे और इन सब की व्यवस्था करते हुए हम परमात्म स्वरूप की प्राप्ति भी कर ले किन्तु जब वो समझता है कि आराधना में अगरसर होने के लिए परिवार छोड़ना होगा इन सम्मंधों का मोह समाप्त करना होगा तो वो अधीर हो उड़ता है पूज्य महराज जी कहा करते थे मरना और साधु होना बराबर है साधु के लिए स्रिष्टी में दूसरा कोई जीवित है भी किन्तु घरवालों के नाम पर कोई नहीं है यदि कोई है तो लगाव है मोह समाप्त कहां हुआ जहां तक लगाव है उसका पूर्ण त्याग उस लगाव के सास्दित्व मिटने पर ही उसकी विजह है इन संबंधों का प्रसार ही तो जगत है अन्यथा जगत में हमारा क्या है तुलसिदास कह चिद विलास जग बूझत बूझत बूझ है मन का प्रसार ही जगत है योगेश्वर कृष्ण ने भी मन के प्रसार को ही जगत कहकर संबोधित किया जिसने इसके प्रभाव को रोक लिया उसने चराचर जगत ही जीत लिया इहाईव तैरिजितह सरगो ये शाम साम्ये स्थितम मनह केवल अरजुन अधीर था ऐसी बात नहीं है अनुराग सबके हिर्दय में है प्रत्येक अनुरागी अधीर होता है उसे संबंधी याद आने लगते हैं पहले वो सोचता था कि भजन से कुछ लाब होगा तो ये सब सुखी होंगे इनके साथ रहकर उसे भोगेंगे जब ये साथ ही नहीं रहे तो सुख लेकर क्या करेंगे अर्जुन की द्रिष्टी राज्य सुख तक ही सीमित थी वो त्रिलोकी के सामराज्जी को ही सुख की पराकाश्ठा समझता था इसके आगे भी कोई सत्य है इसकी जानकारी अर्जुन को अभी नहीं है निहत्यधार्त राष्ट्रान्न काप्रीति स्याज्यनार्दन पाप मेवाश्रय दस्मान अत्वय तानात ताईन एजनार्दन धृत्राष्ट्र के पुत्रों को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी जहां धृत्राष्ट्र अर्था धृष्टता का राष्ट्र है उससे उत्पन्न मोह रूपी दुर्योधन इत्यादी को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी इन आतताईयों को मार कर हमें पाप ही तो लगेगा जो जीवन यापन के तुछ लाब के लिए अनीती अपनाता है वो आतताई कहलाता है किन्तु वस्तुता है इससे भी बड़ा आतताई वो है जो आत्मा के पत में अवरोध उत्पन्य करता है आत्म दर्शन में बाधक, काम, क्रोध, लोब, मोह, आधिका समूह ही आतताई है तस्मान नारहा वयम हंतुं धार्तराश्ट्रान स्वबांधवान स्वजनम ही कथम हत्वा सुखिनस्याम माधव इससे है माधव, अपने बांधव ध्रितराश्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हम योग्य नहीं है स्वबांधव कैसे? वे तो शत्रुत है न? वस्तुता शरीर के रिष्टे अज्ञान से उत्पन होते हैं ये मामा है, ससुराल है, स्वजन समुदाय है, ये सब अज्ञान ही तो है जब शरीर ही नश्वर है, तब इसके रिष्टे ही कहा रहेंगे मोह है, तब ही तक सुहृत है, हमारा परिवार है, हमारी दुनिया है मोह नहीं, तो कुछ भी नहीं इसी लिए, वे शत्रुभी अर्जुन को स्वजन दिखाई पड़े वो कहता है, कि अपने कुटुम्ब को मार कर हम कैसे सुखी होंगे यदि अज्ञान और मोह न रहे, तो कुटुम्ब का अस्तित्व न हो ये अज्ञान ग्यान का प्रेरग भी है भरत्री हरी, तुलसी, इत्यादी अनेक महान भावों को वैराग्य की प्रेरणा पत्नी से मिली तो कोई सौतेली मा के व्यावार से खिन होकर वैराग्य पत पर अग्रसर हुआ दिखाई देता है यद्यप्यतेन पश्यंति लोभो पहत चेत सह कुलक्षयक्रितं दोशं नित्रद्रोहे चपातकं यद्यप्य लोब से ब्रश्ट चित्थ हुए ये लोग कुल नाश के दोश और मित्रद्रोह के पाप को नहीं देखते हैं ये उनकी कमी है फिर भी कथम नगेयमस्माभि पापादस्मानिवर्तितुं कुलक्षयक्रितं दोशं प्रपशध्यर जनार्दन कुल नाश से होने वाले दोशों को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए मैं हिपाप करता हूँ ऐसी बात नहीं आप भी भूल करने जा रहे हैं कृष्ण पर भी आरोप लगाया अभी वो समझ में अपने को कृष्ण से कम नहीं मानता प्रत्येक नया साधक सद्गुरू की शरण जाने पर इसी प्रकार तर्क करता है और अपने को जानकारी में कम नहीं समझता यही अरजुन भी कहता है कि ये भले न समझें किन्तु हम आप तो समझदार हैं कुल नाश के दोशों पर हमें विचार करना चाहिए कुल नाश में दोश क्या है कुलक्षय प्रणशन्ति कुल धर्मा सनातना धर्मे नष्टे कुलं कृच्णं अधर्मो भीभवत्युत कुल के नाश होने से सनातन कुल्धर्म नष्ट हो जाते हैं अरजुन कुल्धर्म कुलाचार को ही सनातन धर्म समझ रहा था धर्म के नाश होने पर संपोर्ण कुल को पाप भी बहुत तबा लेता है अधर्मा भिभवात कृष्ण प्रदुष्यंति कुलस्त्रियह स्त्रीशु दुष्टासु आर्ष्णियह जायते वर्ण संकरह हे कृष्ण पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रिया दूशित हो जाती है हे वाश्रणे स्त्रियों के दूशित होने पर वर्ण संकर उत्पन होता है अर्जुन की मान्यता थी कि कुल की स्त्रियों के दूशित होने से वर्ण संकर होता है किन्तु श्री कृष्ण ने इसका खंडन करते हुए आगे बताया कि मैं अथ्वा स्वरूप में स्थित महापुरुष यदि आराधना क्रम में भ्रम उत्पन्न कर दे तब वर्ण संकर होता है वर्ण संकर के दोशों पर अर्जुन प्रकाश डालता है संकरो नरकाईव कुल घ्ञानाम कुलस्यच पतन्ति पितरो ये शाम लुपत पिंडो दकक्रिया वर्ण संकर कुल घातियों और कुल को नरक में ले जाने के लिए ही होता है लुपत होई पिंडो क्रिया वाले इनके पितर लोग भी गिर जाते हैं वर्तमान नश्ट हो जाता है अतीत के पितर गिर जाते हैं और भविश्य वाले भी गिरेंगे इतना ही नहीं दोशे रेते कुल अग्नाना वर्ण संकर कारकई उच्साध्यनते जाती धर्मा कुल धर्मा अश्चशाश्वता इन वर्ण संकर कारकई दोशों से कुल और कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाती धर्म नश्च्थ हो जाते हैं अर्जुन मानता था कि कुल धर्म सनातन है कुल धर्म ही शाश्वत है किंतु श्री कृष्ण ने इसका खंडन किया और आगे बताया कि आत्मा ही सनातन शाश्वत धर्म है वास्तविक सनातन धर्म को जानने से पहले मनुष्य धर्म के नाम पर किसी न किसी रूड़ी को जानता है ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी जानता है जो कृष्ण के शब्दों में एक रूडी है उत्षन्न कुल धर्मानाम मनुष्यानाम जनार्दन नरके नियतं वासो भवती त्यनुषुश्रुमा हे जनार्दन नश्ट हुए कुल धर्म वाले मनुष्यों का अनंत काल तक नरक में वास होता है ऐसा हमने सुना है कुल धर्म ही नहीं नश्ट होता बलके शाश्वत सनातन धर्म भी नश्ट हो जाता है जब धर्म ही नश्ठ हो गया, तो ऐसे पुरुष का अनंत काल तक नरक में निवास होता है, ऐसा हमने सुना है, देखा नहीं, सुना है अहो बत महत पापं, कर तुम व्यवसितावयं, यद्राज्य सुखलो भेन, हम तुम स्वजनमुद्यता अहो, शोक है कि हम लोग बुद्धिमान होकर भी बहान पाप करने को तैयार हुए हैं, राज्य और सुख के लोब से अपने कुल को मारने के लिए उद्यत हुए हैं अब ही अर्जुन अपने को कम ग्याता नहीं समझता, आरंब में प्रत्येक साधक इसी प्रकार बोलता है, महात्मा बुद्ध का कथन है कि, मनुष्य जब अधूरी जानकारी रखता है, तो अपने को महान ग्यानी समझता है, और जब आधे से आगे की जानकारी हासिल करने लगता है, तो अपने को महान मूर्क समझता है, ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी अपने को ग्यानी ही समझता है, वो कृष्ण को ही समझाता है, कि उस पाप से परम कल्यान हो, ऐसी बात भी नहीं, केवल राज्य और सुख के लोब में पढ़कर, हम लोग कुल नाश करने को उद्यत हुए हैं, महान भूल कर रहे हैं, हम ही भूल कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं, आप भी भूल कर रहे हैं, एक धक्का कृष्ण को भी दिया, अंत में अर्जुन अपना निर्णय देता है, यदि माम प्रतिकारं, अशस्त्रं शस्त्र पान यह, धार्तराश्ट्रा रणे हन्यू, तन्मेक्षे मतरं भवे, यदि मुझ शस्त्र रहित, न सामना करने वाले को शस्त्रधारी ध्रतराश्ट के पुत्र रण में मारें, तो उनका वो मारना भी मेरे लिए अतिक कल्यान का रखोगा। इतिहास तो कहेगा कि अरजुन समझदार था, जिसने अपनी बली दे कर युद्ध बचा लिया, लोग प्राणों की आहुती दे डालते हैं, कि भोले भाले मासूम बच्चे सुखी रहे, कुल तो बचा रहे, मनुश्य विदेश चला जाए, वैभव पूर्ण प्रासाद मे रहे, किन्तु दो दिन बाद उसे अपनी छोड़ी हुई जोपड़ी याद आने लगती है, मोह इतना प्रबल होता है, इसी लिए अरजुन कहता है, कि शस्त्रधारी ध्रितराश्र के पुत्र मुझ नप्रतिकार करने वाले को रण में मार दे, तब भी वो मेरे लिए अतिक अल्यान कारी होगा, ताकि लड़के तो सुखी रहें, संजय उवाच एव मुक्त्वार जुन संखे, रथो पस्थ उपाविशत, विस्रिज्य सशरम चापं, शोकसं विग्न मान सह संजय बोला, कि रण भूमी में शोक से उद्विग्न मनवाला अर्जुन, इस प्रकार कहकर बान सही धनश को त्याक कर, रथ के पिछले भाग में बैठ गया, अर्थात, खेत्र खेत्रग्य के संघर्ष में भाग लेने से पीछे अट गया निशकर्ष गीता क्षेत्र क्षेत्रग्य के युद्ध का निरूपण है यह इश्वरिय विभूतियों से संपन भगवत स्वरूप को दिखाने वाला गायन है यह गायन जिस क्षेत्र में होता है वह युद्ध क्षेत्र शरीर है जिसमें दो प्रवृतियां है धर्मक्षेत्र और गुर्क्षेत्र उन सेनाओं का स्वरूप और उनके बल का आधार बताया शंक ध्वनी से उनके पराक्रम की जानकारी मिली तदनंतर जिस सेना से लड़ना है उसका निरीच्छन हुआ जिसकी गणना अठारे अक्षाउणी अर्थात लगभग साड़े छे अरब कही जाती है किन्तु वस्तुतह वे अनंत है प्रकृति के दृष्टि कोण दो है एक इश्टोन मुखी प्रवृत्ति दैवी संपद दूसरी बहिर मुखी प्रवृत्ति आसुरी संपद दोनों प्रकृति ही है एक इश्ट की ओर उन्मुख करती है परमधर्म परमात्मा की ओर ले जाती है और दूसरी प्रकृति में विश्वास दिलाती है पहले दैवी संपद को साध कर आसुरी संपद का अंत किया जाता है फिर शाश्वत सनातम परब्रम्ह के दिखदर्शन और उसमें स्थिति के साथ दैवी संपद की आवशक्ता शेश हो जाती है युद्ध का परिणाम निकलाता है अरजुन को सैन्य निरीक्षन में अपना परिवार ही दिखाई पड़ता है जिसे मारना है जहां तक संबंध है उतना ही जगत है अनुराग के प्रथम चरण में पारिवारिक मोह बाधक बनता है साधक जब देखता है के मधुर संबंधों में इतना विच्छेद हो जाएगा जैसे विठे ही नहीं तो उसे घबराहट होने लगती है स्वजना सक्ति को मारने में उसे अकल्यान दिखाई देने लगता है वह प्रचलित रूडियों में अपना बचाव ढूनने लगता है जैसा अरजुन ने किया उसने कहा कुल धर्म ही सनातन धर्म है इस युद्ध से सनातन धर्म नश्ट हो जाएगा कुल की स्थ्रियां दूशित होंगी वर्ण संकर पैदा होगा जो कुल और कुल घातियों को अनंतकाल तक नरक में ले जाने के लिए ही होता है अरजुन अपनी समझ से सनातन धर्म की रक्षा के लिए विकल है उसने श्री कृष्ण से अनुरोध किया कि हम लोग समझदार होकर भी ये महान पाप क्यों करें अर्थात श्री कृष्ण भी पाप करने जा रहे हैं अन्ततो गत्वा पाप से बचने के लिए मैं युद्धन नहीं करूँगा ऐसा कहता हुआ हताश अरजुन रत के पिछले भाग में बैठ गया खेत्र खेत्रग्य के संगर्ष से पीछे हड़ गया पीका कारों ने इस अध्याय को अर्जुन विशाद योग कहा है अर्जुन अनुराग का प्रतीक है सनातन धर्म के लिए विकल होने वाले अनुरागी का विशाद योग का कारण बनता है यही विशाद मन को हुआ था हरदय बहुत दुख लाग जनम गयव हरी भगती बिनु संशय में पढ़कर ही मनुश्य विशाद करता है उसे संदेह था कि वर्ण संकर पैदा होगा जो नरक में ले जाएगा सनातन धर्म के नश्ट होने का भी उसे विशाद था अता संशय विशाद योग का सामान्य नाम करण इस अध्याय के लिए उपयुक्त है अता ओम तच्चदिती श्री मदभगवद गीता सूप निशत्सू ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णा अर्जुन समवादे संशय विशाद योगो नाम प्रथमो ध्याय इस प्रकार स्वामी अलगळा नंकृत श्री मदभगवद गीता के भाष्य यथार्थ गीता का प्रथम अध्याय पूर्ण होता है अर्ण होता है